अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं भाई लोग, सब खैरियत? तो अभी इस वीडियो में आपसे बात करूंगा इंडिया से सऊदी अरब की फ़्लाइट का। आपको वेबसाइट पर टिकट दिखा रहा है 3 दिसंबर, 10 दिसंबर, 15 दिसंबर का, उसको बुक करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और भी नए लोगों के लिए कुछ बातें करूंगा, तो वीडियो आप लास्ट तक देखना, ठीक है। फ्लाइट की अपडेट मैं पहले बता देता हूं आपको कि जैसा कि अभी आप लोग देख रहे होंगे कि ऑनलाइन वेबसाइट पे टिकट दिखा रहा है। मैं अभी आपको स्क्रीनशॉट नहीं दूंगा यहाँ पर, क्योंकि आप खुद भी जाके चेक कर सकते हो। और कई सारे लोगों ने वीडियोस बना भी दी है इस पर। आपको पता है कि इंडियन एम्बेसी, इंडिया सरकार क्या बोली, हमें सऊदी सरकार से ऑर्डर नहीं मिल रहा है। इंडियन एम्बेसी ने कहा कि हमें मेडिकल लोगों के लिए ऑर्डर मिल चुका है। फिर इंडियन एम्बेसी ने ट्वीट डिलीट कर दिया। अब कोई लेना देना नहीं है इनका, अपने काम पे फोकस है उनका, और हमारे लिए कुछ भी नहीं कर रहे। तो भी फ्लाइट का भूल जाओ, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया में 31 दिसंबर तक नॉर्मल फ्लाइट सस्पेंड है। एयर बबल्स की कोई भी बातचीत सक्सेस नहीं हुई है। तो यहाँ पर मैं अभी आपको पहले क्लियर कर देता हूँ कि 31 दिसंबर तक जब नॉर्मल फ्लाइट सस्पेंड है तो आप टिकट बुक कैसे करोगे। टिकट बुक कर भी लेते हो सऊदी एयरलाइंस का, इंडिया से सऊदी एयरलाइंस का टिकट बुक करते हो आप किसी भी जगह आने के लिए, दम्माम, रियाद, जिद्दा, जब तक इंडिया की सरकार, जब तक सऊदी की सरकार सब कुछ चालू ना कर दे, खुद से अपडेट ना दे दे कि हाँ अब हमने यहाँ के लिए फ्लाइट खोल दी है, तब आप टिकट बुक कीजिए ऑनलाइन। क्योंकि ऑनलाइन टिकट तो आप बुक कर लेंगे, ऑनलाइन पैसा दे देंगे, वो पैसा फंस जाएगा। ये नहीं कि वो टिकट बर्बाद हो जाएगा। आप लोगों ने लॉकडाउन में भी टिकट लिया होगा सऊदी एयरलाइंस का, आपके पास में होगा। सऊदी एयरलाइंस की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो लॉकडाउन के टाइम पे आपने टिकट लिया होगा जो फंस गए थे, तो वो टिकट 31 दिसंबर 2021 तक वैलिड है। उस बीच में आप अगर नॉर्मल फ्लाइट खुल जाती है सऊदी अरब से या इंडिया से, तो वो टिकट आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो टिकट आपने नॉर्मल टाइम पे खरीदा था, ठीक है। मान लो कि आप 2 महीने का सब कुछ खुल जा रहा है, तो उसी टिकट पे, उसी पे आपका बोर्डिंग पास वास सब हो जाएगा, आपको टिकट भी खरीदने की जरूरत नहीं। वो टिकट दोगे खुद ही उसमें फीडबैक कर देंगे, ठीक है। बट चेकअप कराना आपको जरूरी है। यहाँ पर टिकट आपका खराब नहीं हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर अभी फिर से लोग वीडियो बना के बता रहे हैं आपको भाई ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हो। मैं पूनम से एग्री हूँ, पूनम की वीडियो आपने देखी होगी, उससे मैं एग्री हूँ। हम लोग खास करके मैं या पूनम या और भी कई सारे हैं जो शुरू से ही सऊदी अरब के बारे में खबर रखते हैं, फ्लाइट के बारे में खास करके, तो हम लोग जानते हैं इनका क्या रूल है, क्या रेगुलेशन है, कब क्या करने वाले हैं, सब कुछ मैं तो आपको साथ शेयर कर ही चुका हूँ कि जब तक सऊदी सरकार या इंडिया की सरकार से नहीं बता दिया जाए तब तक आप टिकट बुक मत कीजिए।
अब कुछ लोग मुझे ट्विटर पे ट्वीट करके बोल रहे हैं कि ट्रैवल एजेंट लोग टिकट बुक कर रहे हैं, उनका काम है आपको फंसाना, क्योंकि उस टिकट जैसे आप टिकट कटाओगे ना तो उससे उसका कमीशन बनेगा, समझ रहे हैं। तो ट्रैवल एजेंट इसीलिए दबाव डालते हैं कि नहीं टिकट ले लीजिए, आपको पता है ना पहले भी हल्ला उड़ा के टिकट ले लेते हैं, कितने लोगों ने टिकट ले लिया और फंस गए, ठीक है। तो अभी टिकट कटवाने का कोई भी फायदा नहीं है, खास करके आप इंतजार कीजिए कि 1 जनवरी 2021 से सऊदी में तो खुल ही जाएगा, ये तो गारंटी है। वैसे दिसंबर को पता चल ही जाएगा, क्योंकि इन लोगों ने 30 दिन पहले ही कहा था सऊदी अरब ने कि हम 30 दिन पहले ही बता देंगे। वैसे देखो क्या होता है दिसंबर में, वो खुद ही बता देंगे क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। वैसे 2-4 दिन की बात है यार, क्या है, आ जाएगा अपडेट, ठीक है। तो आप लोग टिकट बुक मत कीजिए, पैसा मत फंसाइए, फंसा हुआ है फंसा रहने दीजिए, बाद में जब सब कुछ खुलेगा नॉर्मल तो आप टिकट कटवाइएगा। तो यहाँ पर बार बार फ्लाइट का बारे में क्या बताऊं मैं, आपको पता है अच्छे से, हर बात आपको पता है, हर चीज़ मैं आप शेयर कर देता हूँ आपको, हर दिन मैं आपके साथ हर बात शेयर कर ही देता हूँ ताकि आपको कोई मिसगाइड ना कर दे, ठीक है। खास करके सऊदी अरब से 1 जनवरी 2021 के बाद बहुत सारी चीज़ें सब खुल जाएंगी, तो आपको अच्छा से अच्छा मालूमात हो जाएगा इंशाल्लाह। तो बने रहिए चैनल पर, ठीक है। अब हम बात करते हैं नए लोगों के लिए। तो कल मैंने वीडियो बनाई थी नए लोगों के लिए, जो मैंने बहुत सारे टिप्स दिए थे उसमें कि आप आओगे 2021 में तो क्या आपके फ़ायदे होंगे। तो उसमें कुछ भाई ने कमेंट किया कि जावेद भाई हम ड्राइवर के काम पर आते हैं तो क्या हम कंपनी में चले जाएंगे? तो देखिए, अगर आप कफील के पास आते हैं 2021 में तो कफील का अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है कि आप कफील के पास काम करते हो तो बदल सकते हो या नहीं बदल। जैसे मैं कफील के पास काम करता हूँ या मजरा में काम करता हूँ या आमिल मंजिल का काम करता हूँ या खद्दामा लोग काम करती है, इन लोगों के लिए 14 मार्च 2021 से जो नियम कानून जो बदल रहा है वो कंपनी वाले लोगों के लिए, कफालत वाले लोगों के लिए, डोमेस्टिक वर्कर, हाउस वर्कर जो हाउस में काम करते हैं उनके लिए नहीं है, ठीक है। तो आप नए वीजा पे आओगे 14 मार्च के बाद तो आप कफील के पास थे, कफील के पास ही रहोगे, आप बदल नहीं सकते अपने आप को, ठीक है। इन्होंने कहा है कि हम जब अपडेट आएगा, नया अपडेट आएगा तो हम जरूर आप लोगों के बारे में भी सोचेंगे, डोमेस्टिक वर्कर के बारे में भी सोचेंगे। तभी तक इसके बारे में क्लियर नहीं है मेरे भाई। अब कुछ लोगों ने कमेंट किया जावेद भाई हम कंपनी में आएंगे, मान लीजिए कि हम ड्राइवर की जॉब पर आते हैं कंपनी में, तो उसमें हम जॉब चेंज कर सकते हैं। तो देखिए कंपनी में अभी की भी मैं आपको बात बताता हूँ, अभी अगर कंपनी में आप काम करते हैं, अगर आपका जो सुपरवाइजर है आपको लाइक करता है, आपके जॉब को आप जो काम कर रहे हो उससे वो खुश है, वो देख रहा है कि आप थोड़ा बोलते हैं ना कि हाई लेवल का काम कर रहे हो, अच्छा काम कर रहे हो, बेहतरीन कर रहे हो, तो इसको थोड़ा बढ़ाना चाहिए, ऊपर पोस्ट देना चाहिए, तो यहाँ पर लोग कर देते हैं। आपकी काबिलियत देख करके काम बदल सकते हो आप, बशर्ते आपको आपकी काबिलियत दिखानी पड़ेगी तो ही आप किसी भी काम में आप बदल सकते हो। अगर आप हाउस ड्राइवर में आते हो तो वहाँ पर 0% चांस है कि आप कुछ बदल सकते हो। अभी मैं हाउस ड्राइवर में काम करता हूँ, मैं सोचूंगा मैं कंपनी में चला जाऊँ, पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन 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 सुन लो, लेकिन जो भाई यहाँ पे कंपनी में काम करते हैं, अभी कंपनी वाले लोग क्या करते हैं कि कंपनी में आदमी बुला लेते हैं, उनको क्या करते हैं यहाँ पर वो हाउस ड्राइविंग में सप्लाई में दे देते हैं। सप्लाई का मतलब ये हुआ कि आपका वीजा जो होगा कंपनी का होगा और आपको जो कंपनी वाले हाउस ड्राइविंग के जॉब में भेज देते हैं, ताकि जैसे मान लो मेरा कफील को ड्राइवर की जरूरत है तो वो मालूम पड़ा किसी ने बताया भाई उस कंपनी में जाओ वहां पे आपको ड्राइवर मिल जाएगा, तो उस कंपनी में गया, कॉन्टेक्ट किया, तो जो सैलरी आपको कंपनी वाले कंपनी में देने वाले थे 1200, वही सैलरी आप हाउस ड्राइविंग में आओगे जो आपको कंपनी वाले भेज रहे काम करने के लिए, तो वो आपको उतनी ही सैलरी देंगे। बशर्ते मेरा कफील उसको 3000 सैलरी दे मेरे नाम पर उसको, या 4000 सैलरी दे, उससे कोई मतलब नहीं है। तो इसको सप्लाई बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे कंपनी में लोग सप्लाई के सिस्टम से काम करते हैं, खास करके मेरे पास में भी लोग आसपास में थे, मेरे सिटी के भी थे, वो लोग अभी यहाँ पे से चले गए, दूसरे जगह शिफ्ट कर गए। वो कंपनी में आया था और उनको हाउस ड्राइवर में नौकरी दे दी गई और सैलरी कितनी थी, 1200 रियाल। आप सोचो तो कंपनी में सैलरी इतनी होती है। तो आने वाले दिनों में आप अगर कंपनी में आते हो 3 महीना, आने वाले दिनों में आप कंपनी में आते हो तो आप बहुत सारी चीजें बदल सकते हो। बेसिकली बात यह है कि कल वाले वीडियो आप फिर से देख लो, कल वाले वीडियो में आई बटन पे क्लिक करना तो उसमें 2 वीडियो आएगी, दोनों वीडियो का आप ध्यान से देख लो। अगर आप नए आ रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑन बेस्ट होने वाला है 2021 में। यहाँ पर थोड़ी बातें मैंने आपके साथ शेयर की है, इसमें और भी बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन उस सवाल का जवाब मैं अभी आपको नहीं दे सकता, क्योंकि जिस चीज़ का मुझे मालूम रहेगा मैं उसी के बारे में शेयर करूंगा ऑफिशियली जो बताया गया है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, जिसके बारे में अभी तक कुछ बताया ही नहीं गया, मैं आपके साथ कैसे शेयर करूंगा, ठीक है। तो हमारे चैनल पर बने रहिए इंशाअल्लाह। और आप लोग मुझे पता है कल की वीडियो में एक बार भी फ्लाइट का जिक्र नहीं था, फिर भी आप जाके देख सकते हैं कि 35,000 से 40,000 लोगों ने वीडियो को देखा है। आई बटन में क्लिक कीजिए और आप जाके देख सकते हैं मेरी वीडियो, ठीक है। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप मुझे भाई समझते हैं, मैं यूट्यूबर अपने आप को नहीं समझता और आपको मैं सब्सक्राइबर नहीं भाई समझता हूँ, तो मेरा व्लॉगिंग चैनल भी है, एक बार उसको विजिट कीजिए। ये वीडियो खत्म होगा लास्ट में आएगा, चैनल भी है मेरा वहाँ पर नया वाला, ठीक है, जावेद व्लॉग्स, और वहाँ पे वीडियोस भी है, एक बार विजिट कीजिए, उसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और आपको बहुत इंजॉय आएगा अगर एक बार आप मेरी वीडियो देख लीजिए। जरूर चेक कीजिए जाकर के मेरा व्लॉग्स चैनल, रिक्वेस्ट है आपसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका, दुआ में याद रखिए, अल्लाह हाफिज।